मेरे लाइफ का एक ही मोटो है कि इस खुले आसमा में, प्यारे से जहां में, इस खुले आसमा में, प्यारे से जहां में, खुशियों की मिठास बरके, बस अपनी जीत की लंबी उडान पर, बस अपनी जीत की लंबी उडान पर, सो मेरी आज की जो पॉलिटरी है, वो एक लड़की पर है, एक ऐसी लड़की जो हर दम हमेशा खुश रहा करती थी, एक ऐसी लड़की जो अपनों से ज्यादा दूसरों की फिकर किया करती थी, एक ऐसी लड़की जो अपने ही रंग में, दूसरों को रंग लिया करते थी एक ऐसी लड़की जो अपनी मुस्कान और अपनी बातों से दूसरों का दिल जीत लिया करते थी आखिर उसकी लाइफ में ऐसा कौन सा मौड आ जाता है जिसकी वज़े से वो अपने इस खुबसूरत से जंदगी को बदल देते हैं वो कौन सा मौड वो कौन था वो कौन था जिसने तेरे दिल को इस कदर बदल दिया कि तुने मुस्कुराना ही छोड़ दिया वो कौन था जिसने तेरे जिसम को इस कदर बदल दिया कि तुने जीना ही छोड़ दिया वो कौन था जिसने तेरी रूप को इसकदर बदल दिया कि तुने लोगों को अपनाना ही छोड़ दिया वो कौन था जो तेरी पर इतनी जादा जुर्म कर गया कि तुने आज लोगों की बातों को मानना ही छोड़ दिया वो कौन था जिसने तेरी मासूमियत को इस कदर बदल दिया कि तूने आज अपने परिवार की बात को मानना ही छोड़ दे वो जो भी था वो जहां भी है वो आज भी कहीं तेरी आसपास ही है तू डर मत बस आगे बढ़ क्योंकि तेरी जीत में ही उसकी हारी है तेरी जीत में ही उसकी हारी है ये कहानी उस लड़की की है जो अपनी जिन्दगी को बहुती खुपसूरती से जिया करती थे तो मैंने उसके उपर एक पॉयटरी लिखी है क्योंकि मैंने उसे बहुत करीब से देखा था उसके हसते हुए चेहरे की पीचे छुपी हुए उस जर्द को मैंने देखा था उसके अन्मोल दिल में छुपी हुई उन खामोशियों को मैंने देखा था उसके तनाईयों की पीचे छुपी हुए उन घहरे राज को मैंने देखा था उसके हर बातों में छिपी हुई एक सक्चाई को मैंने देखा था हाँ मैंने जिंदगी की हर मोर पर उसको खुद से समझोता करते हुए देखा था अरे मैंने तो हर वक्त उसे अपने से ज़्यादा दूसरों के लिए जीते देखा था हम अक्सर कहते तो है कि बेटी पढ़ाओ बेटी को लिखाओ बट को यह नहीं सोचता कि बेटी को बढ़ाना भी चाहिए बेटी को समझना भी चाहिए बात सिरफ पढ़ाने की नहीं होती उस शब्द को उस शब्द की असली मीनिंग को समझना बहुत जुरूरी है अगर आज इस लड़की के माबाप ने उसको समझा होता उसकी तक्लीफ को जाना होता तो आज उसका ये हाल ना होता सिरफ पढ़ाना ही important नहीं होता बलकि उसको समझना भी उतना ही जरूरी होता हम अक्सर हमारे जो parents हैं वो इस सोच में डूप जाते हैं कि लोग क्या सोचेंगे लोग तो हमेशा बहुत कुछ सोचते हैं लेकिन जो एक बच्चे की दिल की घहराई होती है वो कोई नहीं सोचता तो इसलिए मेरी आप सबसे यही request है last में की सुनकर नहीं सुना कर आया करो सुनकर नहीं सुना कर आया करो इज़त गिरा कर नहीं कमा कर आया करो सुनकर नहीं सुना कर आया करो इज़त गिरा कर नहीं कमा कर आया करो यह जिन्दगी तो बस दो पल की है यारो इसलिए दूसरों के लिए नहीं खुद के लिए जी कर आया करो दूसरों के लिए नहीं खुदके लिए जीकर आएको थेंक यू